Assalamu alaikum everyone, welcome to my YouTube channel Study with Naseeb. Viewers, ये हमारे OnlineEnglishLanguage course का तीसरा लेक्चर है लेवल बिगनर का, और आज के इस लेक्चर में हम ये पढ़ेंगे कि एक आम सादा से English जुमले में कौन-कौन से जुज़ होते हैं, यानी कि what are the components of a simple English sentence. तो आइए सबसे पहले इसके डेफिनेशन को देखते हैं। English ग्रामर के हिसाब से an English sentence usually has a subject, a helping verb or a modal auxiliary verb, a main verb, an article, an adverb or an adjective, an object or complement, an extension of predicate and ends in a full stop. एक English जुमले में यूजुअली यानी कि आम तौर पर एक सब्जेक्ट होता है, एक हेल्पिंग वर्ब या फिर मॉडल वर्ब लगा होता है, एक मेन वर्ब होता है, एक आर्टिकल लगा होता है, एक एडवर्ब या फिर एक एडजेक्टिव लगा होता है, या ये दोनों भी हो सकते हैं। एक ऑब्जेक्ट होता है या फिर उसकी जगह पे एक कॉम्प्लीमेंट होता है, एक एक्सटेंशन ऑफ प्रीडिकेट होता है एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन देने के लिए, और वो सेंटेंस फुल स्टॉप पे एंड करता है। अब यहाँ पे हम कह रहे हैं कि यूजुअली एक English सेंटेंस के अंदर यूजुअली यानी कि आम तौर पर, मतलब इनमें से किसी सेंटेंस में एक कंपोनेंट होगा तो दूसरा नहीं होगा, दूसरा होगा तो तीसरा नहीं होगा। कंपोनेंट्स की कंपोजिशन चेंज होती रहेगी सेंटेंस के रिक्वायरमेंट के हिसाब से। एक टेंस में एक कंपोनेंट की ज़रूरत है तो दूसरे में उस कंपोनेंट की ज़रूरत नहीं होती है। ये तमाम के तमाम कंपोनेंट्स एक सिंपल English सेंटेंस के अंदर आप नहीं डाल सकते और ये हो भी नहीं सकते, वो जुमला बिल्कुल गलत हो जाएगा। इनमें से एक होगा तो दूसरा नहीं होगा, लेकिन इन तमाम कंपोनेंट्स की गुंजाइश होती है एक English सादा जुमले के अंदर। इस वजह से ग्रामर के हिसाब से इन सब को वाज़े किया गया है कि एक English सेंटेंस के अंदर आमतौर पर ये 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 चीज़ें होती हैं। तो ये तो थी एक सिंपल English सेंटेंस के कंपोनेंट्स की डेफिनेशन या फिर तारीफ। अब आइए ज़रा फॉर्मूला को देखते हैं कि फॉर्मूला क्या होता है। ये एक यूनिवर्सल फॉर्मूला है सिंपल English सेंटेंस बनाने का, और ये फॉर्मूला कहता है कि सबसे पहले सब्जेक्ट लगा होना चाहिए, उसके बाद हेल्पिंग वर्ब या फिर मॉडल वर्ब लगा होना चाहिए, उसके बाद आपका मेन वर्ब लगा होना चाहिए, उसके बाद आपका आर्टिकल लगा होना चाहिए। तीनों में से कोई भी आर्टिकल लगा सकते हैं, आ, एन, द, जो भी आपके सेंटेंस की रिक्वायरमेंट हो। उसके बाद आप एक एडवर्ब या फिर एडजेक्टिव लगा सकते हैं अगर आपके सेंटेंस में इसकी रिक्वायरमेंट है या गुंजाइश है, उसके बाद आप एक ऑब्जेक्ट लगाएंगे या फिर एक कम्प्लीमेंट लगाएंगे। उसके बाद जो है आप एक्सटेंशन ऑफ प्रीडिकेट लगाएंगे और सबसे एंड में आप अपने सेंटेंस के फुल स्टॉप लगा देंगे ताकि वो सेंटेंस क्लोज हो और वो ग्रामेटिकली एक दुरुस्त सेंटेंस कहलाए रिटन English के हिसाब से। तो ये तो थी फॉर्मूला की बात। अब ज़रा इस फॉर्मूला को समझने की कोशिश करें। सब्जेक्ट, इसे ब्रैकेट के अंदर नहीं लिखा गया, तो ये कंपलसरी चीज़ है सेंटेंस के अंदर। आगे चल के जो एडवांस सेंटेंसेस है वहाँ पे इसे भी स्किप किया जाता है, लेकिन यहाँ पे जो यूनिवर्सल फार्मूला हमने लिखा है, हम यहाँ पे सिंपल सेंटेंस की बात कर रहे हैं, तो सिंपल सेंटेंस के अंदर ये कंपलसरी चीज़ है सब्जेक्ट का होना। फिर ये हेल्पिंग वर्ब और मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब, इनको हमने जो है ब्रैकेट्स के अंदर, पेरेंथीसिस के अंदर लिखा हुआ है, क्योंकि ये ज़रूरी नहीं है, ये ऑप्शनल है। कोई टेंस इसकी डिमांड करता है, कोई टेंस इसकी डिमांड नहीं करता, तो ये टेंस टू टेंस जो है चेंज होता रहता है। इसलिए जो भी चीज़ें यहाँ पे ब्रैकेट के अंदर हैं, पेरेंथीसिस के अंदर जो चीज़ें हैं, उन्हें आप जो है ऑप्शनल समझें, ये किसी सेंटेंस के अंदर होंगी और किसी के अंदर नहीं होंगी। फिर जो थर्ड चीज़ है वो है मेन वर्ब। ये सेंटेंस की मेन रिक्वायरमेंट होती है, चाहे कोई भी सेंटेंस हो आप उसे वर्ब के बिना नहीं बना सकते। वर्ब आपकी मेन रिक्वायरमेंट है हर सेंटेंस के अंदर। फिर आपके सेंटेंस में वर्ब के बाद क्या लग सकता है, एक आर्टिकल आ, एन, द, जो भी आपके सेंटेंस की रिक्वायरमेंट हो, लेकिन ये भी ऑप्शनल है, ज़रूरी नहीं है हर सेंटेंस के अंदर। फिर आप एडवर्ब और एडजेक्टिव दोनों में से एक लगा सकते हैं, दोनों भी लग जाते हैं सेंटेंसेस के अंदर, लेकिन ये भी ऑप्शनल है, सेंटेंस टू सेंटेंस ये चेंज होते रहते हैं, रिक्वायरमेंट हो तो लगा देते हैं, रिक्वायरमेंट ना हो तो नहीं लगाते। फिर ऑब्जेक्ट और कम्प्लीमेंट, ऑब्जेक्ट और कम्प्लीमेंट से भी आप एक ही चीज़ लगा सकते हैं एक सेंटेंस के अंदर, दोनों नहीं लग सकते, और ये भी ऑप्शनल है। चंद सेंटेंसेस में इनकी भी ज़रूरत नहीं होती और आपका सेंटेंस जो है बिना ऑब्जेक्ट के ही क्लियर मीनिंग दे रहा होता है। उसके बाद का जो कंपोनेंट है वो है extension of predicate. Extension of predicate वो वर्ड्स होते हैं जो ऑब्जेक्ट के बाद सेंटेंस के अंदर आते हैं और वो कुछ एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन दे रहे होते हैं उस सेंटेंस के बारे में या उसके सब्जेक्ट के बारे में। और जो सबसे लास्ट चीज़ है जो बहुत इंपॉर्टेंट है वो है ये छोटा सा डॉट जिसे आप फुल स्टॉप कहते हैं। एक सिंपल English सेंटेंस को एंड करने के लिए इसका लगा होना लाजमी है, वरना रिटन फॉर्म में वो सेंटेंस इनकरेक्ट होगा ग्रामर के हिसाब से। अब आइए ज़रा इन कंपोनेंट्स को और इस फॉर्मूला को प्रैक्टिकली इन सेंटेंसेस के अंदर समझने की कोशिश करते हैं। हमारे पास यहाँ जो ये पहला सेंटेंस है, ही प्लेज क्रिकेट, तो इस सेंटेंस को इस फॉर्मूला के तहत ही बनाया गया है। यहाँ पे फॉर्मूला के डिमांड के मुताबिक हमने सबसे पहले ये सब्जेक्ट लगा दिया ही, फिर हमने कोई हेल्पिंग वर्ब या मॉडल वर्ब यूज़ नहीं किया क्योंकि हम प्रेजेंट इनडेफिनिट टेंस का सेंटेंस बना रहे हैं, जिसमें सिंपल सेंटेंसेस के अंदर जो है हेल्पिंग वर्ब की कोई ज़रूरत नहीं होती। तो हमने फिर सेकंड कंपोनेंट इस्तेमाल किया है, जो कि है वर्ब ही प्लेज हमारा सब्जेक्ट थर्ड पर्सन है तो हमने टेंस की डिमांड के मुताबिक यहाँ पे प्ले के बजाय प्लेज लगा दिया है, जैसे प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस की डिमांड होती है। और ये चीज़ें आपको जब हम टेंस पढ़ेंगे तो वहाँ पे पढ़ने को मिलेंगी और बहुत आसानी से आपको समझाई जाएंगी इंशाल्लाह। फिर उसके बाद हमने कोई आर्टिकल यूज़ नहीं किया, ना ही हमने कोई एडजेक्टिव यूज़ किया है, बल्कि हमने यहाँ पे अपना ऑब्जेक्ट यूज़ किया है जो कि है क्रिकेट। He plays cricket. जो लास्ट कंपोनेंट हमने लगाया हुआ है यहाँ पे वो है ये फुल स्टॉप, ये छोटा सा डॉट जो कि नेसेसरी है इस फॉर्मूला के हिसाब से एक सिंपल सेंटेंस बनाने के लिए। तो सब्जेक्ट, वर्ब, ऑब्जेक्ट और ये छोटा सा डॉट फुल स्टॉप लगा के हमने एक दुरुस्त सेंटेंस बनाया है, ही प्लेज क्रिकेट, यानी कि वो क्रिकेट खेलता है। इसी तरह से हमने यहाँ पे एक और सेंटेंस बनाया है। सबसे पहले हमने सब्जेक्ट लगाया है जैसे फॉर्मूला की डिमांड है सब्जेक्ट, फिर हमने हेल्पिंग वर्ब का इस्तेमाल किया हुआ है। इज हमारा हेल्पिंग वर्ब है इस सेंटेंस के अंदर, तो हमने इस फॉर्मूला के हिसाब से यहाँ पे हेल्पिंग वर्ब भी यूज़ किया है क्योंकि ये प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस का सेंटेंस है और उसमें हेल्पिंग वर्ब कंपलसरी होता है। फिर हमने अपना मेन वर्ब लगाया है प्लेइंग, क्योंकि ये कंटिन्यूअस है तो हमने आईएनजी फॉर्म यूज़ की है वर्ब की। और फिर हमारा जो फोर्थ कंपोनेंट है वो फिर से यहाँ पे क्रिकेट है और लास्ट कंपोनेंट हमारा जो है वो है ये छोटा सा डॉट फुल स्टॉप। तो इस सेंटेंस में जो है हमने इस फॉर्मूला के हिसाब से पांच कंपोनेंट्स यूज़ किए हैं जिन जिन की हमें इजाज़त थी फॉर्मूला के हिसाब से या ग्रामर के हिसाब से। सब्जेक्ट हमने यूज़ किया, हेल्पिंग वर्ब यूज़ किया टेंस की रिक्वायरमेंट के मुताबिक, मेन वर्ब आईएनजी फॉर्म में लगा दिया क्योंकि टेंस की यही रिक्वायरमेंट है। फिर हमने ऑब्जेक्ट यूज़ किया और लास्ट कंपोनेंट हमने ये फुल स्टॉप लगा दिया अपने सिंपल सेंटेंस को कंप्लीट करने के लिए। तो ये बन गया ही इज़ प्लेइंग क्रिकेट, यानी कि वो क्रिकेट खेल रहा है। कंटिन्यूस टेंस का सेंटेंस है। फिर हमारा जो थर्ड सेंटेंस है यहाँ पे, ये भी हमने इसी फॉर्मूला के तहत बनाया हुआ है और इसमें भी हमने पांच कंपोनेंट्स यूज किए हैं जिन जिन कंपोनेंट्स की फॉर्मूला हमें इजाज़त देता है। सबसे पहले हमने सब्जेक्ट लगाया है जैसे फॉर्मूला की डिमांड है, फिर हमने हेल्पिंग वर्ब के बजाय मॉडल वर्ब लगा दिया क्योंकि हमें यहाँ पे जो है हेल्पिंग वर्ब की ज़रूरत नहीं थी तो हमने मॉडल वर्ब से सेंटेंस बनाना था। फिर हमने अपना मेन वर्ब लगा दिया यहाँ पे प्ले, और फिर हमने ऑब्जेक्ट लगा दिया फिर से क्रिकेट, और लास्ट जो कंपोनेंट हमने यूज़ किया है वो है ये एक छोटा सा डॉट फुल स्टॉप। इसी फॉर्मूला को फॉलो करके एक करेक्ट सेंटेंस बनाया है, ही कैन प्ले क्रिकेट, यानी कि वो क्रिकेट खेल सकता है। तो आप देख सकते हैं कि कैसे इस फॉर्मूला को फॉलो करके आसानी से सेंटेंसेस बनाए जा सकते हैं। आप इस सब्जेक्ट को रिप्लेस कर सकते हैं, कोई और नाम भी आप यहाँ पे लगा सकते हैं जो भी आपको पसंद हो। इन तमाम सेंटेंसेस के सब्जेक्ट्स आप चेंज कर सकते हैं जैसे आपका दिल चाहे।
इसी तरह से हमारे पास ये फोर्थ सेंटेंस है, she is a doctor. इसे भी हमने इस फॉर्मूला के तहत अरेंज किया हुआ है। जिन जिन चीज़ों की फॉर्मूला हमें इजाज़त देता है उसी तरह से हमने इसे बनाया है। सबसे पहले शी हमारा सब्जेक्ट है, इज़ हमारा मेन वर्ब है, क्योंकि यहाँ पे हमारे पास और कोई एक्शन वर्ब नहीं है तो इज़ ही हमारा मेन वर्ब है इस सेंटेंस का। आ जो है हमारा आर्टिकल है, फॉर्मूला हमें इजाज़त देता है आर्टिकल लगाने की और इस सेंटेंस की रिक्वायरमेंट भी है आर्टिकल की, तो हमने आ का यूज़ किया है। और फिर डॉक्टर जो है वो हमारा कम्प्लीमेंट है इस सेंटेंस के अंदर, ये हमारा ऑब्जेक्ट नहीं है क्योंकि इस सेंटेंस के अंदर कोई एक्शन नहीं है, हम बस एक किसी के पोजीशन की बात कर रहे हैं तो हमने कम्प्लीमेंट का इस्तेमाल किया है, ये हमारा नाउन कम्प्लीमेंट है यहाँ पे। और लास्ट जो कंपोनेंट हमने लगाया हुआ है वो ये छोटा सा डॉट है, जिस तरह से फॉर्मूला हमें कहता है सिंपल सेंटेंस में लगाने के लिए। तो आप देख सकते हैं फिर से हमने यहाँ पे एक सेंटेंस बनाया, लेकिन इसके कंपोनेंट्स बाकी सेंटेंसेस से डिफरेंट है, लेकिन फॉर्मूला में हमें इजाज़त है इनमें से किसी कंपोनेंट को यूज़ करने की। तो तमाम सेंटेंसेस में ये तमाम जो है कंपोनेंट्स यूज़ नहीं हो सकते, सेंटेंस टू सेंटेंस ये चेंज होते जा रहे हैं। फिर हमारे पास नेक्स्ट सेंटेंस है she is an engineer. Subject के तौर पर हमारे पास शी है, मेन वर्ब के तौर पर हमारे पास फिर से इज है। यहाँ पे आर्टिकल एन हमने लगाया हुआ है अ के बजाय, क्योंकि हमारा जो ये वर्ड है ये एक वॉवल से शुरू हो रहा है और वॉवल साउंड दे रहा है, तो यहाँ पे रिक्वायरमेंट आर्टिकल की एन आ जाती है। और फिर हमने जो लास्ट कंपोनेंट लगाया फिर से वही छोटा सा डॉट है। तो फिर से इस फॉर्मूला के तहत हम एक दुरुस्त सेंटेंस बना चुके हैं और ये सेंटेंस ग्रामेटिकली बिल्कुल करेक्ट है। जिन जिन चीज़ों की फॉर्मूला ने हमें इजाज़त दी वो हमने यहाँ पे यूज़ किए और एक दुरुस्त सेंटेंस बना लिया। फिर नेक्स्ट हमारा सेंटेंस है she is the best teacher, यानी कि वो सबसे बेहतरीन टीचर है। तो सब्जेक्ट के तौर पर हमने फिर से शी को यूज़ किया है, मेन वर्ब के तौर पे हमारे पास इज है, आर्टिकल हमने द लगा दिया है क्योंकि हमारे पास सुपरलेटिव फॉर्म ऑफ एडजेक्टिव यहाँ पे लगा हुआ है, बेस्ट हमारा एडजेक्टिव है यहाँ पे और सुपरलेटिव डिग्री के अंदर है, तो सुपरलेटिव एडजेक्टिव की जो डिग्री होती है उसके साथ आर्टिकल द लगाया जाता है। ये चीज़ें भी आपको आगे चलकर सीखने को मिलेंगी बड़ी तफसील के साथ। और हमने फिर से नाउन कम्प्लीमेंट यूज़ किया है जो कि है टीचर, कोई ऑब्जेक्ट नहीं है इस सेंटेंस के अंदर क्योंकि यहाँ पे कोई एक्शन की बात नहीं की जा रही है, इसलिए ना तो यहाँ पे डायनामिक वर्ब है ना ऑब्जेक्ट की ज़रूरत है हमें। और लास्ट जो कंपोनेंट है वो है ये छोटा सा फुल स्टॉप। तो फिर से हमने इसी फॉर्मूला को फॉलो करते हुए एक दुरुस्त सेंटेंस बनाया जो कि Englishgrammar के हिसाब से बिल्कुल परफेक्ट है। फिर नेक्स्ट हमारा सेंटेंस है you are playing games on computer. अब यहाँ पे हमने यू को बतौर सब्जेक्ट रखा हुआ है और आर हमारा जो है हेल्पिंग वर्ब है क्योंकि ये कंटिन्यूअस टेंस का सेंटेंस है। प्लेइंग हमारा मेन वर्ब है यहाँ पे, गेम्स हमारा ऑब्जेक्ट है और ऑन कंप्यूटर जो है ये हमारा एक्सटेंशन ऑफ प्रीडिकेट है, ईओपी है हमारा, क्योंकि यहाँ तक हमारा सेंटेंस जो है मुकम्मल है। You are playing games, you subject है, आर हेल्पिंग वर्ब है, प्लेइंग मेन वर्ब है, गेम्स ऑब्जेक्ट है। तो ऑब्जेक्ट के बाद जो वर्ड्स आते हैं, जैसा मैंने पहले बताया था, उन्हें English में एक्सटेंशन ऑफ प्रीडिकेट कह सकते हैं। इनकी अपनी भी ग्रामेटिकल पोजीशन है। ये एक जो है प्रेपोजिशन है और ये एक नाउन है। आप इन्हें इन, इस तरह से भी डिफाइन कर सकते हैं, लेकिन कलेक्टिवली जो है ये एक्सटेंशन ऑफ प्रीडिकेट कहलाते हैं। और लास्ट जो कंपोनेंट हमने यहाँ पे लगाया हुआ है वो है ये छोटा सा डॉट फुल स्टॉप। और फिर से हमने इस फॉर्मूला को फॉलो करते हुए एक दुरुस्त सेंटेंस तैयार कर लिया। नेक्स्ट हमारा सेंटेंस है they are cooking food in the kitchen. हमने सब्जेक्ट के तौर पर यहाँ पे दे को यूज़ किया है, हेल्पिंग वर्ब के तौर पर हमने आर को यूज़ किया है जैसे टेंस की रिक्वायरमेंट है। फिर हमने कुकिंग मेन वर्ब यूज़ किया हुआ है आईएनजी फॉर्म में क्योंकि कंटिन्यूअस टेंस का सेंटेंस है। फिर फूड हमारा ऑब्जेक्ट है और ऑब्जेक्ट के बाद इन द किचन ये हमारा एक्सटेंशन ऑफ प्रीडिकेट है क्योंकि ये हमारे ऑब्जेक्ट के बाद जो सेंटेंस है उसको एक्सटेंड कर रहा है, यानी कि हमारे प्रीडिकेट को यहाँ आर से लेकर कुकिंग फूड तक ये हमारा प्रीडिकेट है, ये हमारा सब्जेक्ट है। ये वर्ड्स हमारे प्रीडिकेट को एक्सटेंड कर रहे हैं तो ये हमारे एक्सटेंशन ऑफ प्रीडिकेट कहलाते हैं इंग्लिश के हिसाब से। और लास्ट हमारा कंपोनेंट है ये छोटा सा डॉट फुल स्टॉप। तो आप देख सकते हैं कि हमने कैसे इस फॉर्मूला का इस्तेमाल करते हुए, ये जो यूनिवर्सल फॉर्मूला है सिंपल सेंटेंस बनाने का, इसका इस्तेमाल करते हुए हमने मुख्तलिफ़ किस्म के यहाँ पे सेंटेंसेस बनाए जो कि इंग्लिश के हिसाब से बिल्कुल दुरुस्त हैं, परफेक्ट सेंटेंसेस आप इनको कह सकते हैं इंग्लिश ग्रामर के हिसाब से। तो ये कंपोनेंट्स होते हैं एक सिंपल इंग्लिश सेंटेंस में। और ये जो फॉर्मूला मैंने आपको बताया ये एक यूनिवर्सल फॉर्मूला है सिंपल इंग्लिश सेंटेंसेस बनाने का। दुनिया में इसी का इस्तेमाल किया जाता है, इसी के तहत सेंटेंसेस कंपोज किए जाते हैं जैसे हमने कंपोज किए हैं। और फिर ये सेंटेंसेस ग्रामर के हिसाब से बिल्कुल दुरुस्त होते हैं अगर ये इस फॉर्मूला को वायलेट नहीं कर रहे हैं। उम्मीद करता हूँ आपको ये चीज़ें अच्छी तरह से समझ आई होंगी और कोई कंफ्यूजन नहीं होगी इन चीज़ों के हवाले से। अगर किसी को कोई चीज़ समझ नहीं आई है तो वो नीचे कमेंट सेक्शन में जो है अपना क्वेश्चन पोस्ट कर सकता है, मैं उसका जल्द अज जल्द आंसर देने की कोशिश करूंगा। आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर आपने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल के आइकन को क्लिक करें ताकि इस कोर्स का कोई भी लेक्चर आपसे मिस ना हो और आप बेहतरीन और दुरुस्त अंग्रेज़ी सीखें और आपका कोर्स मुकम्मल हो। अगर आप चाहते हैं कि इस लेक्चर से या इस चैनल के जो दीगर लेक्चर्स हैं उनसे आपके दोस्तों और रिश्तेदारों को भी फ़ायदा हो तो आप इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पे और अपने दोस्तों और रिश्तेदारों को रिकमेंड करें कि वो इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इससे फ़ायदा उठा सकें। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अपने नेक्स्ट लेक्चर के साथ। तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा और मुझे अपनी दुआओं में ज़रूर याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।